Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज हम बात करेंगे Fire Safety के बारे में, यानी कि अग्नि सुरक्षा के बारे में। अभी तक हमने बात की थी आग क्या होती है, आग कैसे लगती है, आग को कैसे बुझाया जाता है, ठीक है। पर आज हम बात करेंगे कि हम ऐसी क्या प्रिवेंशन दें जिसकी वजह से आग लग ही ना पाए। देखिए, अगर हम अपनी इंडस्ट्री में या अपने किसी भी रेजिडेंशियल बिल्डिंग में फायर प्रिवेंशन रखते हैं तो ये समझ लीजिए हम फिफ्टी परसेंट तक कोई भी आग से होने वाले एक्सीडेंट को रोक सकते हैं, ठीक है। बहुत ही रेयर केस होता है कि कभी फायर प्रिवेंशन रखने के बाद भी आग लग जाती है, पर ज़्यादातर फायर फायर प्रिवेंशन अगर हम रखते हैं तो आग नहीं लगती है, ठीक है। तो इसके पॉइंट्स के बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए, जैसे कि आप जितनी भी बिल्डिंग्स अपने आसपास देखते हैं, रेजिडेंशियल बिल्डिंग हो या फिर वो ऑफिशियल बिल्डिंग हो या फिर इंडस्ट्रियल बिल्डिंग हो, सब में फायर प्रिवेंशन रखना ज़रूरी है, ठीक है। तो आज मैं बात करूंगी इंडस्ट्रियल बिल्डिंग के बारे में कि हम इंडस्ट्री में कैसे Fire Safety प्रिवेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगी। टेन मेजर पॉइंट है Fire Safety के कि हम कैसे इंडस्ट्री में सेफ्टी प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो जो भी फायर फाइटिंग के इक्विपमेंट रहते हैं वो होना इंडस्ट्री में ज़रूरी है, ठीक है। सेकंड क्या है अपना, जहाँ भी हम काम कर रहे हैं पूरी इंडस्ट्री में जितने भी प्लांट्स हैं हमारे, उन सब में एक एग्जिट डोर होना कंपलसरी है, ठीक है। एग्जिट डोर ऐसा मेंशन होना चाहिए कि वो सबको दिखाई दे। और सेकंड चीज़ उसमें यह है कि जो भी एग्जिट डोर से जाने वाला पाथ है, यानी कि वे है, रास्ता है, वो इतना क्लियर होना चाहिए कि ऐसा नहीं होना चाहिए उस पर सामान बिखरा पड़ा है कि कोई भी व्यक्ति अगर भाग कर जाता है तो वो गिर जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। पाथ एकदम क्लियर होना चाहिए एग्जिट डोर का। उसके बाद हम स्मोक डिटेक्टर लगा सकते हैं, फायर अलार्म लगा के रख सकते हैं इंडस्ट्री में, जिसकी वजह से अगर आग लगना शुरू होती है तो वो तुरंत बुझा दी जा सके। हमारे फायर फाइटर्स इतने ट्रेन होने चाहिए, उन्हें रोज़ फायर ड्रिल करानी चाहिए, ट्रेनिंग देनी चाहिए फायर की, जिसकी वजह से अगर आग लगती भी है तो फायर फाइटर्स को पता हो, या और भी जो लोग हैं हमारे कोलीग्स हैं, उन सबको ये पता होना चाहिए कि कैसे फायर फाइटिंग की जाती है, कि जिससे आग लगे तो तुरंत कोई भी, जहाँ भी आग लगना शुरू हो रही है वहाँ अगर कोई प्रेजेंट है तो तुरंत उसे बुझाने की कोशिश कर सके, ठीक है। जो भी इंडस्ट्रियल का इंडस्ट्री का मैप है वो एकदम क्लियर होना चाहिए, सबको सभी जगहों के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। और अगर कोई भी फ्लेमेबल एरिया है, यानी कि कई फ्लेमेबल मटेरियल रखे रहते हैं जिस एरिया में, वहाँ पे थोड़ी एक्स्ट्रा सेफ्टी रखनी चाहिए जिसकी वजह से आग ना लगने पाए, क्योंकि फ्लेमेबल एरिया में आग लगने के चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स तो हो गए हमारे सेफ्टी के लिए। एक चीज़ और होती है, एक असेंबली पॉइंट रहता है इंडस्ट्री में, मतलब एक ऐसा पॉइंट जैसे कि अगर कोई भी खतरा होता है, अगर अलार्म बजता है तो वो सारे लोग इंडस्ट्री में जितने भी लोग हैं वो आके एक पॉइंट पर खड़े हो जाएं, ठीक है, जिसको कहते हैं असेंबली पॉइंट, ठीक है। सबसे पहले तो अगर आग लगना शुरू हो जाती है तो हमें पहले उसे बुझाने की कोशिश करना चाहिए, अगर नहीं बुझ पा रही है तो हमें उस एरिया को छोड़कर बाहर निकल के आ जाना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी बात तो हो गई हमारी आग के बारे में कि हम क्या प्रिवेंशन दे सकते। उसके बाद ये छोटी छोटी चीज़ें रहती हैं जिन पे अगर हम ध्यान दें तो बहुत हद तक हम एक्सीडेंट रोक सकते हैं। ठीक है, कुछ इलेक्ट्रिकल सेफ्टी के बारे में भी बताऊँगी, इलेक्ट्रिकल फायर सेफ्टी के बारे में। तो देखिए, इलेक्ट्रिकल सेफ्टी में ये है कि जो भी इक्विपमेंट हम यूज़ कर रहे हैं उसे ओवरलोड ना करें, जिसकी वजह से वो हीट हो जाए और सर्किट होने के चांसेस बढ़ जाएँ। तो हमें जो भी मशीन पे हम वर्क कर रहे हैं उसे भी रेस्ट दें। उसके बाद अगर कोई भी इक्विपमेंट अगर यूज़ में नहीं आ रहा है तो उसे स्विच ऑफ करके अनप्लग करके रखें। ठीक है, उसके बाद अगर हम कोई भी सॉल्यूशन लेते हैं तो उसको ऐसा प्रिवेंट करें, ऐसी प्रिकॉशन लें जिसकी वजह से आग ना लगने पाए। और ये देखिए एन एफ पी और ओशा, एन एफ पी है हमारा नेशनल फायर प्रोटेक्शन एसोसिएशन और ओशा है हमारा ऑक्यूपेशनल सेफ्टी हेल्थ एसोसिएशन। ये दोनों ही industrial safety पे अपने अपने पॉइंट्स बनाती हैं। अगर एन एफ पी और ओशा के पॉइंट्स अगर हम अपनी इंडस्ट्री में रखते हैं तो बहुत हद तक हम एक्सीडेंट्स रोक सकते हैं। ठीक है, एन एफ पी और ओशा के बारे में भी, भी आपको बताऊंगी। अभी मैं आपको फायर अलार्म और स्मोक डिटेक्टर के बारे में बताऊंगी कि ये दोनों कैसे काम करेंगे और इंडस्ट्री में रखने से इनके क्या बेनिफिट्स होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे फायर अलार्म के बारे में। देखिए दो टाइप के होते हैं, एक होता है मैन्युअली और एक होता है ऑटोमेटिकली। ठीक है, तो पहले जैसे कि इंडस्ट्री में अगर हम यूज़ करते हैं तो वैसे हमें ऑटोमेटिक फायर अलार्म यूज़ करना चाहिए, पर जैसे कि मॉल्स होते हैं, सिनेमा हॉल्स होते हैं, ऐसे बहुत सी जगहों पे आपने देखा होगा वहाँ पे मैनुअल रहते हैं फायर अलार्म। क्या रहता है, एक केस रहता है ग्लास का, कांच का एक केस टाइप का रहता है, उसे फोड़ के वो अलार्म जो रहता है उसे पुल करना होता है, वो रहता है मैन्युअली। और ऑटोमेटिकली स्मोक डिटेक्टर से कनेक्ट रहता है जो कि अपने आप नॉइज़ करना शुरू कर देता है। अभी तो स्मोक डिटेक्टर भी ऐसे आ रहे हैं कि अगर हम उसे स्मोक डिटेक्टर को फिट कर दें तो वो अलार्म का भी काम करते हैं डिटेक्ट करके। ठीक है, तो फायर अलार्म लगाने के बेनिफिट ये हैं कि अगर फायर अलार्म हमारे यहाँ लगा होता है, मान लीजिए मैनुअली लगा होता है, तो अगर आग लगना शुरू होती है तो कोई भी एक व्यक्ति जाके उसको पुल कर देता है उसके ट्रिगर को, तो समझ लीजिए पूरी इंडस्ट्री में अलर्ट हो जाएंगे लोग, पूरी इंडस्ट्री में वो नॉइज़ करना शुरू कर देगा और लोगों को पता चल जाएगा कि कोई तो कोई ख़तरा हुआ है, आग लगी है कहीं ना कहीं। ठीक है, तो ये बात हो गई फायर अलार्म की। दो टाइप के होते हैं, मैनुअली और ऑटोमेटिकली। ठीक है, मैनुअली पहले ज़्यादा यूज़ होते थे, अभी तो ऑटोमेटिकली यूज़ किए जाते हैं, ऑटोमेटिक फायर अलार्म। ठीक है, देखिए मैनुअली जो फायर अलार्म रहता है वो इस टाइप का कुछ दिखता है। ये आपको पूरा ऐसा है, इसके ऊपर एक ग्लास लगा रहता है, ग्लास का कवर रहता है, जिसको फोड़ के अगर हम ये पुल डाउन लिखा है इसको अगर हम खींच देते हैं तो पूरी इंडस्ट्री या जहाँ भी हम हैं वहाँ पर नॉइज़ होना शुरू हो जाता है और हमें पता लग जाता है कि आग लगी है, जिसकी वजह से हम जल्द से जल्द कोई भी एक्शन ले सकते हैं और बहुतों की जान बचा सकते हैं।
अब मैं बात करूँगी स्मोक डिटेक्टर की, ठीक है। स्मोक डिटेक्टर क्या है? ये वॉल पर फिक्स रहता है, ठीक है। कहीं से भी अगर थोड़ा धुआँ होता है तो वो बजना शुरू हो जाता है, मतलब वो नॉइज़ करना शुरू हो जाता है। स्मोक डिटेक्टर का टेस्ट हमें वन मंथ के अंदर करते रहना चाहिए कि ये वर्क कर रहा है या नहीं, ठीक है। इसके अंदर से जो साउंड निकलता है वो वार्निंग होता है पूरी बिल्डिंग के लिए, वो वार्निंग देता है। और इसके लिए हमें अलग से अलार्म लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ही नॉइज़ करना शुरू कर देता है, ठीक है। ये अलार्म से खुद ही डायरेक्टली कनेक्ट होता है, तो उसकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। चाहे कमर्शियल बिल्डिंग में भी हम लगा सकते हैं, इंडस्ट्रियल बिल्डिंग में तो ये यूज़ होता ही है, ठीक है। ये फायर अलार्म कंट्रोल पैनल से अटैच रहता है, तो इसका अलार्म सिस्टम खुद ब खुद शुरू हो जाता है बजना, ठीक है। तो फायर अलार्म के बारे में पता चल गया, स्मोक डिटेक्टर के बारे में पता चल गया। हम स्प्रिंकलर्स भी यूज़ कर सकते हैं, स्प्रिंकलर्स के बारे में भी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो देखिए स्मोक डिटेक्टर कुछ इस तरह का दिखता है, ये देखिए इस तरह का स्मोक डिटेक्टर दिखता है। वन मंथ के अंदर अंदर वन मंथ के अंदर हमें इसका टेस्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि इसका मेंटेनेंस करना भी बहुत ज़रूरी है। पता चला ये लगा तो हुआ है, कभी फायर लगना शुरू भी हो गई और ये डिटेक्ट ही ना कर पाए, तो इसकी वजह से इसकी टेस्टिंग करना भी ज़रूरी होती है। और हमारा समझ लीजिए फर्स्ट स्टेप रहते हैं फायर प्रिवेंशन के लिए, fire alarm, smoke detector, heat detector, ये सारे हमारे फर्स्ट स्टेप रहते हैं, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें लगानी बहुत ज़रूरी होती है industrial safety अगर हम करना चाहते हैं, Industrial Fire Safety, ठीक है। तो आगे मैं कुछ और पॉइंट्स के बारे में भी बताऊंगी, अभी मैंने आपको ये सब क्लियर कर दिया है। ये छोटे-छोटे पॉइंट्स अगर हम यूज़ करते हैं अपनी industrial safety के लिए तो हम आग से होने वाले एक्सीडेंट्स को रोक सकते हैं, ठीक है। So thank you.